अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर का टॉपिक जो ख़त्म करने जा रहे हैं उसका नाम है ऑथेंटिकेटिंग। और हमने लास्ट टाइम पढ़ा था कि हमारे पास न्यूमैन एंड रॉकस ने बताया था कि तीन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं जो बच्चों की लिटरेसी डेवलपमेंट में बहुत ही अहम किरदार अदा करते हैं, जिसके अंदर एक ये था कि जो भी आप लिटरेसी कॉर्नर बना रहे हैं या प्ले स्टेशंस बच्चों के लिए बना रहे हैं, अब वो बिल्कुल क्लियर कट उनकी बाउंड्रीज़ होनी चाहिए और पता चलना चाहिए कि वो क्या है, उनका मकसद क्या है और, और वो कैसे पता चलेगा, जो वहाँ पे लिटरेसी प्रॉम्प्ट्स होंगी या वहाँ पे टूल्स होंगे या खिलौने होंगे या उससे रिलेटेड चीज़ें होंगी। साइंस के कॉर्नर पे साइंस से रिलेटेड खिलौने, उनके आइटम्स, उनके टूल्स जो होंगे वो बताएंगे how this corner is different from the block corner और how art corner is different from the library. और सेकंड चीज़ ये थी कि आप चीज़ों को इस तरीके से अरेंज करें कि बच्चों की एक्सेस में हो और उन्हें क्लियर कट नज़र आ रही हो और उनको पता हो कि ये चीज़ इस कॉर्नर की है। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं उसका थर्ड और इम्पॉर्टेंट फैक्टर जिसका नाम है ऑर्गेनाइजिंग लिटरेसी एड, कि किस तरीके से हम लिटरेसी एड्स या जो टूल्स हमारे पास मौजूद हैं हम उन्हें हर कॉर्नर पे अरेंज कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। सो, इसका एक आसान तरीक़ेकार तो ये होता है कि जब हम एक कॉर्नर को डेवलप कर रहे होते हैं एज अ टीचर, तो कोशिश करते हैं कि उससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं या मटेरियल हैं मिलती जुलती, इसको हम कहते हैं लिंक्ड नेटवर्क ऑफ मटेरियल, अब वो लें और उससे उस कॉर्नर को सेट करें और डेफिनेटली वो उसका स्पेसिफिक पर्पस बता देंगी। मिसाल के तौर पे हमारे पास एग्जांपल आ रही है लाइब्रेरी एड्स की, तो वहाँ किताबें मौजूद होंगी, वहाँ कार्ड्स होंगे, वहाँ पुरानी जो लाइब्रेरीज़ हैं जो ड्यू डेट्स होती हैं उनकी स्टैम्प्स मौजूद होती हैं, बुक मार्किंग मौजूद होती है, पोस्टर्स होते हैं जिसके ऊपर स्टूडेंट की फेवरेट बुक की तस्वीरें बनी होती हैं, हीरोज़ की और उनके अंदर जो कैरेक्टर्स होते हैं उनकी पिक्चर्स बनी होती हैं, ऑथर का पोर्ट्रेट हो सकता है, आ, ऐसे एड एड्स हो सकते हैं जिसके अंदर बताया जा रहा हो कि ये नई बुक लॉन्च होने वाली है। तो ये तमाम चीज़ें लाइब्रेरी एरिया को बताती हैं कि ये तमाम चीज़ें लाइब्रेरी में होनी चाहिए और ये बुक से रिलेटेड हैं। कार्ड कैटलॉग हो सकती है, लाइब्रेरी एंड डेस्क उनके सामने हो सकता है, एक स्पाइनिंग वायर बुक हो सकती है जिसके अंदर पता चल रहा हो कि किस बच्चे ने कब बुक उठाई थी, कब लिख के गया था, क्या डेट्स थी। और उसके अलावा प्रोसीजर लिखा हुआ हो सकता है साइड पे लाइब्रेरियन के साथ कि अपने बुक को चेकआउट कैसे कराना है, घर कैसे लेके जाना है, वापस कैसे करनी है। आ, बुक की जो डिस्प्ले किया हुआ है आपने जिस शेल्फ़ के ऊपर और जो सेक्शंस बनाए हुए हैं उसके ऊपर आप लिख सकते हैं कि इनके जॉनर्स क्या हैं या इनके ऑथर्स क्या हैं। कोई थीम के थ्रू बुक्स का डिस्प्ले हो सकता है। आ, जो थीम्स हो सकते हैं वो सब्जेक्ट वाइज भी हो सकते हैं। मिसाल के तौर पे ये बुक्स जो हैं।
साइंसेस की हैं, वहाँ कोई आप साइंसेस का नाम लिख सकते हो या ऐसी तस्वीर लगा सकते हो जहाँ एक्सपेरिमेंटल आइटम्स या गैजेट्स मौजूद हों। सोशल स्टडी के बुक्स की जगह पे मैप्स लगाए जा सकते हैं या कारपेट ऐसा बिछाया जा सकता है जहाँ मैप बने हों या ग्लोब रखा हो जिससे पता चले कि ये इन स्टडीज़ की बुक्स हैं। तो दैट्स हाउ हम बुनियादी तौर पे सोचते हैं कि हम जो चीज़ें लेके आने जा रहे हैं अपने प्ले स्टेशन में या हमारे लिटरेसी एरिया में, वो चीज़ें ऐसी होनी चाहिए कि देखते साथ ही पता चले कि ये जगह इन चीज़ों की, और वो तमाम के तमाम लिटरेसी टूल्स आपके थीम से बिल्कुल मैच होते हों। एक और एग्जांपल हमारे सामने आ रही है, वो ये है कि कम्युनिटी वर्कर को अगर आप कोई एरिया डेडिकेट करना चाह रहे हो अपनी लाइब्रेरी में, तो वहाँ पे किस किस्म के टूल्स हो सकते हैं। ये सिर्फ आपके लिए एक आइडिया है, इससे आपकी समझ बेहतर होगी कि एक्चुअली हम एक जैसे टूल्स कैसे इस्तेमाल करते हैं और एक कॉर्नर को कैसे ऑथेंटिक और रियल कॉर्नर बनाते हैं कि वहाँ पड़ी चीज़ों से ही पता चल जाए कि ये कॉर्नर वही है। वहाँ पे हम अपने कम्युनिटी वर्कर के म्यूरल्स लगा सकते हैं, अब वहाँ पे उनके पोस्टर्स लगा सकते हैं जो स्टूडेंट ने बनाए हैं या जो बने हुए हैं, या वो कम्युनिटी वर्कर जिन चीज़ों को इस्तेमाल करते हैं कम्युनिटी सर्विस में, अब उन आर्टिफैक्ट्स को हम ला सकते हैं जिसके अंदर हमारे पास फ़ोन डायरीज़ हो सकती हैं कम्युनिटी वर्कर में, और हमारे पास डिफरेंट किस्म के आइटम हो सकते हैं, स्टेम कैटलॉग है, न्यूज़पेपर है, वो चीज़ें हम सामने रख सकते हैं जिससे हमें पता चले। जो हमारे क्लास का स्पेस है, इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि उसके अंदर एक पर्सनल और फैमिली और यूनिक टच का होना बहुत ही ज़रूरी है। फर्नीचर अगर इंटरेस्टिंग होगा, चाइल्ड फ्रेंडली होगा, ऐसा होगा जो बच्चों को मोटिवेट करे और उस पे बैठने का उनका इंटरेस्ट हो, और वो फर्नीचर कहीं उन्होंने देखा हो या ना देखा हो, बहुत ही यूनिक हो, आ, या उनके घर में मौजूद हो, ऐसे आर्टिफैक्ट्स मौजूद हों, तो बच्चे ऐसी जगह पे आना ज़रा ज़्यादा पसंद करते हैं और उसे एक्सप्लोर करना पसंद करते हैं जहाँ उनको अपनी एक पर्सनल फीलिंग, पर्सनल टच नज़र आ रहा हो। आ, कैसे लाया जा सकता है? हमारे सामने मिसाल है, हम वहाँ आर्टिफिशियल प्लांट भी लगा सकते हैं, इंडोर प्लांट्स भी लगा सकते हैं। बच्चों ने अपने घरों में बीन बैग्स बहुत देखे होते हैं, तो बीन बैग्स भी रखे जाते हैं, बच्चे उस पर बैठना बहुत पसंद करते हैं। रोलिंग चेयर्स होती हैं, पिलोज़ रखे जा सकते हैं, बच्चों की तस्वीरें लगाई जा सकती हैं, छोटे छोटे मेल बॉक्स और मैसेज बॉक्सेस बनाए जा सकते हैं, आर्ट गैलरी बनाई जा सकती है और ऐसे फीचर्स डाले जा सकते हैं, उसके मोबाइल बनाए जा सकते हैं, हैंगिंग मोबाइल जो मूव कर रहे हों, जो उनकी फेवरेट किताब में वो कैरेक्टर्स मौजूद हों या वो एलिमेंट्स मौजूद हों, आप उसको डिस्प्ले का हिस्सा बना लें। तो डेफिनेटली ये पर्सनल टच भी है, ये यूनिक भी है और ये बच्चों के दिल के करीब भी है। जब बच्चे ऐसी चीज़ों को देखते हैं उस स्पेसिफिक एरिया में डिस्प्ले हुए हुए, तो वहाँ उनका दिल चाहता है कि वहाँ जाके बैठें, वहाँ जाके पढ़ें, वहाँ पे जो गैजेट्स हैं उनको इस्तेमाल करें और वैसे इस्तेमाल करें जैसे आपने उन्हें इस्तेमाल करने बताए हैं, वैसे बिहेव करें जैसे आपने उन्हें बिहेव करके डेमोन्स्ट्रेट किया है।